उत्राखंड में रास्ती राजमार्क पर घूम रहे आवारा पस्वों पर अब रिफ्लेक्टर बेल्ट लगाया जा रहा है और इसकी सुरुवात बनबसा नगरपंचायत के अंतरगत रास्थी राजमार्ग पर घूम रहे आवारा पसुओ पर बनबसा, नगर पंचायत और गौरक्षा दल बनबसा के सहयोग से बनबसा थाना ध्यक्ष लक्ष्मन सिंग जंगवाल द्वारा पुलिस बल के साथ मिलकर आवारा घूम रहे पसुओं के गले में रिफलेक्टर बेश लगवाई जा रही है। आपको बता दें कि आवारा पसुओं के रोड पर चलने और बैठने से रात में कई सारी दुर्घटनाएं हो जाती हैं। तक्राने से हो रही वाहन दुर्घटनाओं को रोकने के लिए बनबसा नगर पंचायत और गौर अच्छा दल बनबसा की टीम का सहयोग लेते हुए हमारी पुलिस टीम के द्वारा जगवड़ा पुल से रास्ती राजिमार टनकपुर रोड में सड़क किनारे बैठे और जालक को दूर से ही जानवर की पोजिशन पता चल जाएगी जिससे दुर्घटनाओं को एवाइट किया जा सकता है स्रीमान पुलिस अधिक्षक मोदाई चंपावत के दिसान निदेश अनुसार बहुत स्रीमान छेतरा दिगारी मोदाई टनकपुर के पुसर प्रोडेक्शन में हमारे द्वारा जो सड़क पर जो आवारा पसुक काफी समय से घूम रहे थे जिनके गारण रात्री के समय है कि आज हमारे द्वारा नगर पंचायत बन्बसा से संपर कर और पंचायत अधिक्षा स्योग से हमने गाई उप लगाने के लिए रिफ्लेक्टर वेल्ट विली हैं तो हमने यहीं बन्बसा के लोकल जो गोर सेवा उप्चार हमारी एक समयती है बन्बसा की उसके करमचारि यूपी नियूज 9 के लिए चंपावत के बन्बसा से लक्षमन सिंग बिस्ट की रिपोर्ट